नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. आए दिन शराब तस्करों की खबर आती रहती है, जहां अवैध शराब पाए जाते हैं। ऐसा ही कुछ अब पुलिस ने स्मैक को पकड़ा है। जी हां, हम आपको बता दें कि इस स्मैक की जो तस्करी है उसमें पांच लोगों की गिरफ्तारी भी की गई है। कहाँ की है ये पूरी खबर और कौन है ये लोग, हम सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। उत्तर प्रदेश के बाराबंकी पुलिस ने ड्रग्स तस्करों के खिलाफ अब तक की सबसे बड़ी कार्यवाही की है। पिता बेटा समेत पांच आरोपियों को अरेस्ट कर 26 किलो से अधिक माफिन बरामद की गई है। पुलिस ने बरामद स्मैक की अंतर्राष्ट्रीय बाजार की कीमत 27 करोड़ बताई है। Delhi, हरियाणा, मध्य प्रदेश और पड़ोसी देश Nepal में तस्करों के Connection के तार जुड़े हुए हैं, जहां बड़े पैमाने में ड्रग्स सप्लाई की जा रही है। वहीं एसपी का दावा है कि आरोपियों के मोबाइल नंबर से अन्य बड़े नेटवर्क की भी जानकारी पुलिस के हाथ लगी है। जल्द ही इससे भी बड़ी कार्यवाही सामने आएगी। वहीं एसपी दिनेश सिंह ने शनिवार को खुलासा करते हुए बताया कि नशा तस्करों के खिलाफ अभियान में डीएसपी सुमित त्रिपाठी और डीएसपी नवीन सिंह के नेतृत्व में नगर कोतवाली इंस्पेक्टर संजय मौर्य और जैतपुर कोतवाली इंस्पेक्टर धीरेन्द्र सिंह ने ज्वाइंट ऑपरेशन चलाया है। कार्रवाई में ड्रग्स तस्कर जीपी सिंह शानउल्ला को शहर के कोतवाली क्षेत्र के लखनऊ के अयोध्या नेशनल हाईवे स्थित हैदरगढ़ अंडरपास से गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के अनुसार दोनों आरोपी बाराबंकी, लखनऊ, बहराइच आसपास के जिलों के साथ दूसरे प्रांत Delhi, हरियाणा, मध्य प्रदेश और पड़ोसी देश Nepal में ड्रग्स तस्करी के बड़े पैमाने पर कर रहे थे। आरोपी जैतपुर टिकरा मुर्तजा के अलीम साधु, मारूफ और मोहम्मद कैफ से माफिन खरीदते और यूपी के साथ अन्य राज्यों में सप्लाई करते थे। वहीं शहान उल्लाह के जीपीसी के माध्यम से Nepal और कुवैत भी गया था। वापस आने के बाद सारा पैसा इसी धंधे में लगा दिया है। एसपी ने बताया कि तस्करों में गैंग में शामिल जीपी सिंह को माफिन की छोटी-छोटी पुड़ियां बनाकर बेचते समय पकड़ा गया था। इसके बाद तस्कर शहान उल्लाह के भतीजे मारूफ और अलीम साधु के इसके बेटे मोहम्मद कैफ को जैतपुर कस्बे के अछनबाग से पकड़ा गया। एसपी के अनुसार ड्रग्स तस्करों में शामिल मारूफ हिस्ट्री सीटर का बदमाश है, जो ड्रग्स तस्करी के मामले में पहले से वांछित था। आलिम साधु मुख्य तस्कर है, जो करीब 15 सालों से लगातार तस्करी के कारोबार में लिप्त है, जो कई बार जेल जा चुका है। इससे अपने बेटे को भी इसी काले धंधे में लगा दिया है। वहीं आलिम साधु एनसीबी से वांछित था। इस तस्करों के कब्जे में 26 किलो 500 ग्राम माफिन बरामद की थी, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय कीमत 27 करोड़ बताई जा रही है। पुलिस के अनुसार आरोपी दूसरे राज्य में क्रूड लगाकर जैतपुर के टीकरा में खास तरह की फाइन माफिन तैयार करते हैं, जिनकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार की कीमत कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है। वहीं एसपी दिनेश ने बताया कि पुलिस ने अब तक की सबसे बड़ी रिकवरी की है। तस्करों से बरामद मोबाइल से अन्य बड़े कई और भी राज्य और नेटवर्क हाथ में लगे हैं। इसके लिए पुलिस टीम गठित की गई है और जल्द ही उस जल्द ही उन पर भी शिकंजा कसा जाएगा। इस बड़ी कार्रवाई पर एसपी ने पुलिस टीमों को 25-25 हजार रुपए का इनाम देने की भी घोषणा की। तो जहां पांच लोग जो हैं वो पिता, बेटा, पुत्र सब मिलकर स्मैक की तस्करी कर रहे थे, जिसके बाद यूपी पुलिस के द्वारा इन्हें गिरफ्तार किया गया है। और भी कई बड़े राज खुलने के चांसेस दिख रहे हैं, जहां पुलिस के द्वारा बताया गया है कि ये जो है वो इसकी जो तस्करी है ड्रग्स की वो Nepal में भी कर रहे थे, साथ ही साथ इनमें कोई बड़े लोगों का भी हाथ है। आपको हम बता दें कि यूपी पुलिस ने कहा है कि इसमें और भी खोजबीन की जा रही है, जहां छानबीन करने के बाद इनाम के तौर पर पुलिसकर्मियों को 25-25 हजार रुपए दिए जाएंगे। और भी न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation. धन्यवाद।